हेलो दोस्तों, welcome to GearFliQ. ये है Mahindra Bolero max pickup H D, H D यानी हैवी ड्यूटी। अब ये जो गाड़ी है अपग्रेड हो गई है, बी एस सिक्स के जो अपग्रेडेड नॉर्म्स हैं उसे भी ये मीट करती है। इसका इंजन जो है ये टोटली नया है, लेकिन जो सबसे ख़ास बात है इसकी, ये जो टॉप एंड वेरिएंट है इसमें आपको मिलेगा टू टन का पेलोड। और एक ख़ास बात यह है कि ये सबसे बड़ी गाड़ी है, यानी कि लोडिंग कैपेसिटी आपको सबसे बड़ी मिलती है। यहाँ पे टेन फीट का इसका loading area है। अब बोलेरो मैक्स पिकअप जो है ये अपग्रेड होती रही है हमेशा, और ये जो अपग्रेड है बहुत ही बड़ा अपग्रेड है। क्या चेंज हुआ है इसमें, चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर लुक्स की बात करें तो अब जो लुक इसमें आया था, जो फ्रंट एरिया है ये छोटा हो गया था, वो लुक आपको इसमें मिलेगा। जो फ्रंट है वो भी पहले ही चेंज हो गया था, ग्रिल वगैरह चेंज हो गई थी, हेडलैम्प चेंज हो गया था। यहाँ पे आपको कॉर्नरिंग लैंप मिल जाते हैं, वो सारा कुछ इसमें आ जाएगा। बम्पर जो है इसका ये भी चेंज हो गया था, और ये प्लास्टिक का नहीं है, ये मेटल का बम्पर है। यहाँ पे जो व्हील आर्च लेकिन आपको मिलता है ये फाइबर का है। और एक चीज़ मुझे अच्छी लगती है कि जो मड फ्लैप है इसका, ये प्लास्टिक का मोल्डेड है, कोई रबर का नहीं है, जो बड़ा चीप सा लगता है। यहाँ पे फॉग लैम्प के लिए जगह दी गई है, फॉग लैम्प ऑफकोर्स इसमें आता नहीं है। यहाँ पे रिफ्लेक्टर का स्ट्रिप है, और ये भी एक लंबा सा रिफ्लेक्टर का स्ट्रिप है जो मैंडेटरी है देना, इसलिए इसमें दिया गया है। यहाँ पे टोइंग हुक आपको दिखाई देगा, जो काफ़ी मजबूत भी लगता है। इसमें पंद्रह इंच का व्हील आता है, और इसके साथ जो टायर आता है ये सेवन आर सिक्सटीन का टायर है, जो अपने क्लास का अगेन सबसे बड़ा टायर है, और ये हैवी ड्यूटी के लिए बहुत ही सूटेबल है। अपोलो एंड्योरेंस आर ए का इसमें टायर आता है। साइड में देखें तो यहाँ पे आपको इसके डोर पे ग्राफिक्स मिल जाएगी, जो इसके लुक को थोड़ा और उभार देता है। यहाँ पे महिंद्रा आईमैक्स का स्टिकर आपको अब मिलता है, जो पहले नहीं आया करता था। आईमैक्स बेसिकली एक टेक्नोलॉजी है जो फ्लीट ओनर्स के लिए काफ़ी यूज़फुल है, जो कि गाड़ी की जो टेलीमेटिक्स है वो आपको दिखाती है, गाड़ी की लोकेशन क्या है, आप जियो फेंसिंग कर सकते हैं, गाड़ी कहाँ कहाँ गई है, ये आप ट्रैक कर सकते हैं। सो बेसिकली एक जीपीएस ट्रैकर का भी काम करता है, और ये पहले ही इंट्रोड्यूस हो गया था, लेकिन गाड़ी के ऊपर अब इसकी ब्रांडिंग आ गई है, जिसे आईमैक्स कहते हैं। और ये जो मैंने आपको बताया, इसका जो loading area है ये अपने क्लास में सबसे बड़ा है, दस फीट की इसकी लंबाई है, जो और किसी गाड़ी में नहीं आती है। टू टन इसकी पेलोड कैपेसिटी है। अब टू टन की कैपेसिटी आपको Tata yodha में भी मिलती है, लेकिन इतना बड़ा लोडिंग स्पेस आपको उसमें नहीं मिलता है। पीछे का जो लुक है वो टिपिकल Bolero pick up का ही है। यहाँ पे आपको एलईडी की टेल लैंप मिल जाएगी इसके वीएक्सआई वेरिएंट में। इसमें दो वेरिएंट आते हैं, एलएक्स और वीएक्सआई, और वीएक्सआई में आपको एलईडी की टेल लैंप मिल जाती है। इसके लोडिंग बे को खोलना काफ़ी आसान है, इस तरह से दो लीवर्स को ऊपर करना है और ये गाड़ी इस तरह से पुश करके ये आसानी से खुल जाता है। इसके सस्पेंशन आप देखें तो यहाँ पे लीफ स्प्रिंग का सस्पेंशन आपको मिलता है, जिसे पाटे भी कहते हैं, और ये काफ़ी बड़े साइज़ के हैं। एक और अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे लॉकेबल फ्यूल कैप मिलता है डीजल के लिए। और इसमें एक ख़ास बात यह है कि आपको इसमें एड ब्लू या यूरिया डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो नई टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है उसमें इस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इसके इंटीरियर में बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन कुछ चीज़ें आप नोटिस करेंगे कि इस एच डी वर्जन में आपको यहाँ पे ब्लोअर मिल जाएंगे और ए सी ऑफकोर्स इसमें नहीं आता, लेकिन ब्लोअर दिया गया है जिससे आपको हवा हमेशा आती रहे। और इसे आप अगर ऑन करें तो ये ब्लोअर है भी बहुत ही पावरफुल, ये एक अच्छी बात है। यहाँ पे कैविटी दी गई है जहाँ पे आप टच स्क्रीन सिस्टम लगा सकते हैं जो कि एक्सेसरीज़ में अवेलेबल है। जो फिट एंड फिनिश है इसकी काफ़ी डिसेंट है। और नई चीज़ इसमें यह है कि इसका जो अब आईपी है, इसका लुक तो सेम है, लेकिन जो इसका इंफॉर्मेशन का स्क्रीन है ये टोटली नया है, ये बड़े साइज़ का है और पढ़ने में भी आसान हो गया है। इसमें आपको स्पीडोमीटर मिलता है, ओडोमीटर मिलता है और ऑफकोर्स एक डिजिटल क्लॉक भी मिलता है। बाकी जो इसका आरपीएम है ये भी डिजिटल है और जैसे आप स्पीड इंक्रीज़ करें इसकी लाइट वैसे ग्लो होती है। राइट साइड पे आपको मिल जाएगा फ्यूल गेज और टेम्परेचर गेज। तो बेसिक सा है, लेकिन अब ये पढ़ने में पहले से और भी अच्छा हो गया है और भी आसान हो गया है। कुछ बातें मुझे बोलेरो पिकअप के नए मॉडल में अच्छी लगती है कि यहाँ पे आपको मोल्डिंग दी गई है जो बिल्कुल एक कार की तरह लगती है। अच्छे क्वालिटी की ये रूफ मोल्डिंग है और इसकी वजह से जो हीट है, जो गर्मी है, ये भी कम हो जाती है। स्टीयरिंग इसका वही है, उसमें कोई चेंज नहीं है, इसमें कोई एडजस्टमेंट भी आपको नहीं आता है। गियर लीवर जो है इसमें आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है। गियर लीवर काफ़ी लंबा है और जब आप रिवर्स डालें तो आपको थोड़ा केयरफुल रहना पड़ेगा क्योंकि ये आपके पैर से टकरा सकता है। यहाँ पे जो पासिंग आपको मिलती है डी प्लस टू की मिलती है, यानी ड्राइवर प्लस टू की मिलती है। लेकिन यहाँ पे हेडरेस्ट जो मिलते हैं एडजस्टेबल टाइप के हैं, लेकिन ये सिर्फ एक ही पैसेंजर के लिए हेडरेस्ट है और ड्राइवर के लिए है। बीच के पैसेंजर के लिए यहाँ पे कोई हेडरेस्ट नहीं है क्योंकि यहाँ पे विंडो दी गई है और अगर हेडरेस्ट डालें तो वो विंडो के साथ टकराएगी। वैसे ये विंडो का होने का एक फ़ायदा है कि अगर गर्मी में आप गाड़ी चला रहे हैं और इस विंडो को आप खोल दें और ब्लोअर चला दें तो एयर सर्कुलेशन कैबिन में काफ़ी अच्छा होता है। यहाँ पे आपको कोई यूएसबी सॉकेट नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे एक 12 वोल्ट्स का सॉकेट आपको मिल जाएगा चार्जिंग के लिए। यहाँ पे मोबाइल के रखने के लिए जगह दी हुई है या कुछ और सामान भी यहाँ पे आप आसानी से रख सकते हैं। बाकी स्टोरेज स्पेस इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। पीछे यहाँ पे एक बॉटल होल्डर दिया गया है जहाँ पे आप पानी की बॉटल रख सकते हैं आसानी से। और सीट के नीचे आपको मिलेगा एक फायर एक्सटिंग्विशर जो ऑफकोर्स मैंडेटरी है, मैं एक ज़रूरी नॉर्म है ये। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये basically battery cut off switch है, जो इमरजेंसी सिचुएशंस में आप इसे ऑफ कर दें तो बैटरी जो है ये कट ऑफ हो जाती है। यहाँ पे लैंप ऊपर नहीं दी गई है बल्कि यहाँ पीछे की तरफ दी गई है। इसका जो लोडिंग बे है, इसकी जो साइज़ है ये 10 फुट लंबाई में है, 5 फुट 10 इंच चौड़ाई में है और 2.2 फीट जो है ये इसका हाइट है। बोलेरो मैक्स 2.0 HD में जो इंजन है ये 2.5 लीटर का M2DI engine है, यानी डायरेक्ट इंजेक्शन। इसमें 80 bhp का पावर आता है और टॉर्क जो है इसका ये 220 Nm का है, तो काफ़ी टॉर्की इंजन है। और आपको ये महसूस होगा जब आप फुल लोड में गाड़ी चलाएंगे कि पावर की कमी कहीं महसूस नहीं होती है आपको, और बहुत अच्छी तरह से ये फुल कैपेसिटी लोड भी ले लेती है और हाईवे पे भी आप चलाएं तो आराम से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी।
इस इंजन के साथ फाइव स्पीड का गियर बॉक्स आता है और जो क्लच है ये सिंगल प्लेट ड्राई क्लच है। इसमें हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट आती है, जिसकी वजह से जो पोजीशन आपको चाहिए वो आप आसानी से चूज कर सकते हैं। पावर स्टीयरिंग की वजह से चलाना काफ़ी आसान है, चाहे आप सिटी में चलाएं या हाईवे पे चलाएं। और लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन की वजह से जो लोड कैरिंग कैपेबिलिटी है इसकी, ये भी काफ़ी अच्छी है। 60 लीटर्स का इसमें फ्यूल टैंक आता है, तो अगर आपको इंटरसिटी भी ट्रैवल करना है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। स्टेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है इसकी, जब खास तौर से आप फुल्ली लोडेड गाड़ी हाईवे पे चलाएं तो ये बहुत सीधी चलती है और आपको कॉन्फिडेंस भी इसकी वजह से काफ़ी अच्छा आता है। नए बोलेरो में एक बात अच्छी है कि स्टीयरिंग की पोजीशन जो है इसकी अब ये सीधी हो गई है। पहले ये राइट साइड पे थोड़ा सा टिल्टेड था तो उस वजह से थोड़ी दिक्कत होती थी, लेकिन अब ये दिक्कत नहीं है। सामने का जो एरिया है ये छोटा है, जो बोनेट एरिया है, इस वजह से आपको विजिबिलिटी अच्छी मिलती है और जब आपको यू टर्न लेना है या टर्न करना है तो उसमें भी आसानी काफ़ी हो जाती है। रात में अगर आप चला रहे हैं तो जो कॉर्नरिंग लैम्प्स हैं इसकी वजह से आपको आसानी भी काफ़ी हो जाती है। सीट्स इसके कंफर्टेबल हैं, तो अगर आपको लंबी जर्नी करनी है या लंबे समय तक चलाना है तब भी ये काफ़ी आरामदायक है। इसकी जो प्राइस है शुरू होती है 10.33 lakhs यानी दस लाख तीस हज़ार से एल एक्स वर्जन के लिए, और जो वी एक्स वर्जन है ये 10.68 lakhs का है एक्स शोरूम।
तो ये थी कुछ बातें Bolero maxx pickup HD के बारे में। आप हमें कमेंट्स में बताइए कि क्या आप ये पिकअप खरीदना चाहेंगे या नहीं। वैसे अगर आपका काम ऐसा है जहाँ पे आपका जो लोड है ये वॉल्यूमेट्रिक भी है और वेट में भी ज़्यादा है, तो मेरे ख्याल से आपके लिए ये परफेक्ट गाड़ी है, और ख़ास तौर से अगर आपको इंटरसिटी ट्रैवल करना है तो। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, GearFliQ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कार चलाएं या पिकअप ट्रक चलाएं, सीट बेल्ट्स ज़रूर पहनिए।